पट्टे लगे हुए हैं।
हाँ मैंने हाइपर पे इसको 800 किलोमीटर चलाया था।
तो क्या उसके लिए कम हाइपर पे 800 किलोमीटर चला दिया?
हाँ मैं कंपनी में ले गया जब इसको।
तो इसके लिए कुछ कंपनी ने पैसे भी चार्ज किए हैं, एजेंसी ने?
नहीं नहीं।
सारी चीज़ एक ना।
नंबर, एक नंबर, चौचक।
अगर मैं T V S I cube से इसकी तुलना करूँ तो क्या है?
नहीं, उससे भी अच्छी, सुपर डुपर हिट है ये।
सुपर डुपर हिट है।
एक नंबर।
सो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे एक अनदर वीडियो में। और गाइज इस समय आपके सामने जो ये गाड़ी दिख रही है इसको कहते हैं हम लोग Ola S one pro. But यहाँ पे आपके सामने एस वन प्रो आप वो मत समझिए जो इस एस वन प्रो की मैं बात कर रहा हूँ। ये है सेकेंड जनरेशन की ओला एस वन प्रो, जहाँ पे आपको डबल सस्पेंशन आपको देखने को अब मिलेगा। यहाँ पे इसकी बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी और स्ट्रॉन्ग कर दी गई है कंपनी के द्वारा। और इसमें पहले की तरह तीन मोड आते हैं। ये मोड जो है हाइपर मोड है, नॉर्मल मोड है और बीच वाला मोड है, उसको मुझे नहीं क्लियर है <laughs> फ़िलहाल उसको स्किप करते हैं। जो हाइपर मोड है इसमें कंपनी जो है 140 क्लेम करती है, 120 जाती है। और इसका ऑन रोड जो भी प्राइस है वो मैं आपको अभी इस वीडियो में आगे चल करके मैं बताऊंगा, तो आप वीडियो पे बने रह सकते हैं मेरे साथ में। फ़िलहाल इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि ये हाइपर मोड में 120 जाती है। और यहाँ पे क्या है कि ये सीट आप देख रहे हैं कि कितनी अच्छी कुशनिंग है। फ़िलहाल ये कुशनिंग आफ्टर मार्केट करवाई गई है, इसमें कुशनिंग थोड़ा सा अच्छा नहीं मिलता। सो दोस्तों, है क्या सीन कि इस गाड़ी को आप देख सकते हैं कंप्लीट एजेंसी द्वारा इस तरह से मिलती है। और यहाँ पे एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि ये आप जो देख रहे हैं यहाँ डुअल स्पीकर, पहली गाड़ी में सिंगल स्पीकर्स आते थे, ये डुअल स्पीकर के साथ आती है। और इसमें नॉर्मल मोड पे 190 क्लेम करती है, यानी कि 190 किलोमीटर का रेंज बताती है नॉर्मल मोड पे, जो कि आपको 180 किलोमीटर इसका जो ऑनरशिप है, जो जिनके जो ऑनर है वो लेकर के गए हैं यहाँ से। और इसकी जो कीमत है इस समय यूपी के अंदर, मतलब यूपी प्रयागराज में ये एक लाख पैंसठ हज़ार की ऑन रोड कंप्लीट आपको मिलती है। और ये कलर आपको जो दिख रहा है यहाँ पर कुछ इस हिसाब से यहाँ पे देखने को आपको मिलेगा, ये ओला एस वन प्रो। अब आप लोग चूज़ कर सकते हैं Ola S one pro Vida में, या तो फिर जो है आपका T V S I cube में। फ़िलहाल तो अभी इससे ज़्यादा ज़बरदस्त और फाड़ गाड़ी, मैं अपनी लैंग्वेज में बोलूँगा फाड़ू गाड़ी, कहीं आपको नहीं देखने को मिलेगी इस प्राइस रेंज में। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ओपन में बेल्ट वगैरह भी यहाँ पे देखने को मिल रहा है इस गाड़ी में, जो कि पहले ही एक अंडर कवर्ड था, अब ये ओपन आ गया है। बाकी इसकी एक चीज़ है, कंपनी क्लेम करती है कि कुछ भी ख़राब हो वो पार्ट पूरा बदल दिया जाएगा, बट वो टूटा ना हो या ब्रेक ना हुआ हो। तो ये है ओला गाड़ी। सो दोस्तों, ये हैं राज जी जो इस गाड़ी के ऑनर हैं। और चलिए अब इनसे जानते हैं इस गाड़ी के बारे में। मैं, मेरे कुछ सवाल होंगे और इनके कुछ नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में भी जानेंगे। इस गाड़ी में क्या चीज़ें ऐसी होनी चाहिए और क्या चीज़ नहीं होनी चाहिए, और क्या इन्होंने आफ्टर मार्केट करवाई है और क्या चीज़ कंपनी इनको दे रही है और क्या फ़ायदा मिला है, और इनकी ज़ुबानी सुनते हैं, रिव्यू है, इन्होंने कितनी गाड़ी चलाई है और सारी चीज़ें। तो राज जी, आप बताइए कि ये गाड़ी आपको कितनी की पड़ी पहली चीज़?
ये गाड़ी हमें पड़ी है एक लाख पैंसठ हज़ार रुपये ऑन रोड।
ऑन रोड एक लाख पैंसठ हज़ार की। आपने पहली वाली गाड़ी क्यों नहीं ली जो इसका जो पहला वर्जन था सिंगल सॉकर के साथ में?
पहला वर्जन मुझे कुछ खास नहीं लगा।
कुछ खास नहीं लगा। अच्छा मतलब कुछ खास क्या सॉकर के रिगार्डिंग या फिर उसमें स्पीड का भी थोड़ा सा कम है इसमें?
हाँ। हाँ स्पीड भी उसमें कमी है ना। उसमें एक सौ बीस, एक लाख बीस हज़ार की है और वो जाती भी कमी है, सौ बोलता है, नब्बे ही जा रही है, इसलिए।
अच्छा। ओ, और इसकी टॉप स्पीड कितनी है हाइपर पे?
हाइपर पे टॉप स्पीड कंपनी बोलती है एक सौ चालीस, एक सौ तीस, लेकिन ये एक सौ बीस जाती है। हाँ।
120 जाती है। इसमें आपको लेने के बाद में कुछ ऐसा लगा कि आफ्टर मार्केट आपने सारी चीज़ें कराई है? आपने बताया कि सीट
हाँ सीट, अगर हम जैसे दो बैठते थे तो ये सीट अंदर दब जाती थी, क्योंकि अंदर कोई पत्ती नहीं है, खाली प्लास्टिक पे ही सीट लगा दी है।
हाँ। अच्छा।
हमने इसके नीचे से पत्ती लगवा दी है।
अच्छा। ओके, इसके अंदर पत्ती लगवाई है।
हाँ और ये सीट भी मतलब थोड़ा आरामदायक कम थी तो हमने इसमें फॉर्म अंदर से।
हाँ तो अभी तक आपने इस गाड़ी को कितना चलाया?
अभी तक ये गाड़ी चल चुकी है तेरह सौ किलोमीटर।
तेरह सौ किलोमीटर आपने चलाया। आपको ऐसा कुछ लगा कि इसमें कुछ कमी है एक लाख पैंसठ हज़ार लगाने के बाद में?
हम्म, कमी बस यही थी कि बीच में थोड़ा इसका जो चैन है वो ढीली हो गई थी।
हाँ। चैन इन द सेंस के जो इसके जो ये पट्टे लगे हुए हैं, तो क्या उसके लिए कम
पट्टे हैं। हाँ मैंने हाइपर पे इसको 800 किलोमीटर चलाया था।
हाइपर पे 800 किलोमीटर चला दिया।
हाँ मैं कंपनी में ले गया जब इसको।
तो इसके लिए कुछ कंपनी ने पैसे भी चार्ज किए हैं, एजेंसी ने?
नहीं नहीं।
सारी चीज़ें रिप्लेस कर दी।
हाँ ऐसे ही।
अच्छा, उसको बना करके दे दिया।
दे दिया। बोले बस टूटे टूटे ना बस कुछ हो गया।
बाकी आप कुछ भी टूटे ना।
बाकी ख़राब होगा उसकी ज़िम्मेदारी कंपनी ले रही है।
तो ये कितने दिन में आपको मिली थी? अभी ये ऑन रोड आया?
ये लगभग एक महीना पहले हमने पूरा पेमेंट करके इसको बुक किया था और एक महीने बाद मिली थी ये।
हाँ। एक एक महीने बाद।
हाँ।
तो कैसी आपके रिगार्डिंग गाड़ी कैसी है?
गाड़ी एक नंबर एक नंबर चौचक।
एक ना। अगर मैं T V S I cube से इसकी तुलना करूँ तो क्या है?
नहीं, उससे भी अच्छी, सुपर डुपर हिट है ये।
सुपर डुपर हिट है।
एक नंबर।
अच्छा, वो
मेरे पास एक एक्टिवा भी है, मैं सोच रहा हूँ उसको भी बेच के घर में एक ओला लाने को।
ओके, तो आप सेकंड ओला लेने जा रहे हैं इस समय।
एक्टिवा सिक्स जी है मेरे पास। हाँ।
तो भाई कॉन्ग्रेचुलेशन आपको इसके लिए कि सेकंड ओला आप लेकर के आएंगे। बाकी आपकी तरफ से गुड टू गो है, इसको ले लेना चाहिए यूज़र को, सबसे बेस्ट है।
वो बिल्कुल सबसे बेस्ट।
तो चलिए ठीक है सर, धन्यवाद आपका वीडियो में आने के लिए। बाकी जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ओला लेने की सोच रहे हैं तो ज़रूर ले सकते हैं गाइज़, उसके लिए धन्यवाद।